हेलो नमस्ते एवरीवन मैं हूं निशा चौहान और आपका बहुत स्वागत है मेरे channel Indian Bella in Europe में। सो, अभी हम Chokhi Dhani resort में रुके हुए हैं।
तो ये है Chokhi Dhani resort. तो पहली बार हम Chokhi Dhani resort के अंदर स्टे कर रहे हैं। वैसे हर बार हम बाहर से नाइट में यहाँ आते थे, यहाँ पे यहाँ का पूरा Rajasthani culture, food वगैरह एंजॉय करने के लिए, लेकिन इस बार हमने सोचा कि चलो यहाँ पे स्टे करते हैं। और यहाँ पर जो चेक इन है, आपको बता दूँ कि तीन बजे, अराउंड तीन बजे होता है और चेकआउट तो वही सेम बारह बजे होता है। और यहाँ पर जो आप जब एंट्री करते हो तो आपका जो स्वागत होता है इतना शानदार होता है, जैसे आप किसी की शादी वगैरह में आए हो, ढोल नगाड़ों के साथ और पूरा शोर शराबा और आपका तिलक विलक लगा के आपकी एंट्री होती है Chokhi Dhani resort में। जब आप यहाँ स्टे करते हो, और हो भी क्यों ना, एक ये आपको बता दूं एक लग्जरी Resort है और यहाँ पर वन नाइट, एक दिन स्टे करने का, वो भी तीन बजे के बाद सुबह बारह बजे आपको खाली करना है, एक नाइट स्टे करने का जो शुरुआत रुपए आपको बता रही हूँ दस हज़ार रुपये से ज़्यादा, और यहाँ पर पचास हज़ार, एक लाख, वो भी वन नाइट स्टे का जो प्राइस है वो मैं आपको बता रही हूँ। तो इतना महंगा है तो भाई शानदार स्वागत तो करेंगे ही ना। तो चलिए वो सब छोड़िए, लेकिन वर्थ है यहाँ पर। और ये देखिए कितना सुंदर है यहाँ पर पूरा राजस्थान, ऐसा लगता है हम किसी एक Rajasthani गांव में आ गए हैं और बहुत ही सुंदर है यहाँ पर। आप देख सकते हैं साइड में इतनी ग्रीनरी और यहाँ पर साइड साइड में पूरा Rajasthani culture, एक इसको एक विलेज भी बोलते हैं, पूरा Rajasthani विलेज देखने को मिलता है। और यहाँ की जो वाइब है ना बहुत ही अलग है और यहाँ पर बहुत सुंदर बहुत सुंदर पिक्चराइज किया गया है, मतलब मैं बयान नहीं कर सकती, लेकिन हाँ यहाँ पर इतना पैसा खर्च करना बनता है और बहुत ही सुंदर। और ये हमें पूरा एंट्री गेट तक, ये मेन एंट्री गेट है जहाँ एक रिसेप्शन हॉल है बहुत बड़ा, आप देख सकते हैं कितना शानदार है, कितना सुंदर है। और यहाँ पर पूरा बार बार बोल रही हूँ कि मतलब मेरा जो एक्सपीरियंस था बहुत अच्छा था, वर्थ है यहाँ पर रुकना। और ये रिसेप्शन हॉल है, यहाँ पर आपने अगर आ, पहले से ऑनलाइन बुकिंग नहीं की है तो आप यहाँ पर आकर बुकिंग कर सकते हैं, यहाँ पर आकर आप पूछताछ कर सकते हैं अगर आपको कुछ जानकारी लेनी है यहाँ पर रुकने की, और या फिर आपको शाम के अकॉर्डिंग यहाँ पर डिनर वगैरह के बारे में पूछना है तो यहाँ पर आप कुछ भी पूछ सकते हैं, कुछ जानकारी ले सकते हैं। अगर कुछ बुकिंग करना है तो आप यहाँ रिसेप्शन हॉल में बुक कर सकते हैं। तो बहुत ही शानदार है। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो एंट्री फ़ीस है वो अराउंड डिपेंड करता है, यहाँ पर रॉयल थाली और Rajasthani डिनर होता है। तो, तो ये मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी कि Rajasthani थाली कैसी होती है, रॉयल थाली कैसी होती है, कितना प्राइस होता है, क्या टिकट में इंक्लूडेड होती है, क्या नहीं, टाइमिंग क्या रहती है, तो वो सब नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। अभी हम मैं Resort की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर कैसे कॉटेजेस होते हैं चलिए वो देखते हैं। तो सबसे पहले जब हम अंदर आए तो हमें बहुत खुशी हुई, तो हमने एक पिक्चर ली।
तो हम यहाँ Resort में रुके हुए हैं तो मैंने सोचा Rajasthani लुक थोड़ा किया जाए। सो विंटर चल रहा है तो आप प्रॉपर कुर्ता या वैसा नहीं पहन सकते। सो, मैंने कुछ ये जो है मैंने आउटफिट पहना हुआ है और इस पर झुमके। सो, मैं जनरली पहनती नहीं हूँ पर मुझे लगा इतना मतलब एक फील आ रही थी कि यहाँ पे कुछ हटके मतलब कुछ Rajasthani टाइप कुछ पहना जाए पर मेरे पास है नहीं। सो, मेरे पास झुमके और ये ड्रेस था तो मैंने ये पहन लिया विंटर के अकॉर्डिंग। सो, हाँ चलिए मैं आपको रूम दिखाती हूँ। यहाँ है chokhi dhani resort और ये है हमारा रूम जो कि मैं अभी अंदर से दिखाऊँगी। फ़िलहाल बाहर से कुछ इस तरह का नज़ारा है और आपको ढोल की आवाज़ भी आ रही होगी। यहाँ पर welcome बहुत शानदार होता है। देखिए कितना सुंदर है, Rajasthani पूरा तरीके से सजाया गया है।
तो चलिए मैं यहाँ आपको रूम दिखाती हूँ जहाँ पर हम रुके हुए हैं। पूरा Rajasthani वाइब्रेंट यहाँ पर है और बहुत ही लाइवली है, सच में बहुत ही अच्छा experience था। तो चलिए यहाँ पर मैंने जैसे कि बताया, यहाँ पर Resort की जो रूम्स की जो शुरुआत है वो दस हज़ार पर नाइट है और वो डिपेंड करता है, घटता बढ़ता रहता है। लेकिन जब हम रुके थे तो यहाँ पर जो शुरुआत थी, यहाँ पर शुरुआत बता रही हूँ दस ग्यारह हज़ार पर नाइट रुकने की थी, सिर्फ एक रात का दस ग्यारह हज़ार रुपये थे, वो भी तीन बजे से चेक इन और अगले दिन बारह बजे चेकआउट के ही। तो जिस रूम में हम यहाँ रुके हुए हैं ये बारह हज़ार का था अराउंड और ये सिर्फ एक नाइट का था। और यहाँ पर पचास हज़ार लाखों में आपको पर नाइट रुकने का है। यहाँ पर रूम्स जो हैं बहुत ही महंगे। चलिए दिखाते हैं आखिर अंदर से ऐसा क्या है। तो ये लग्जरी Resort है, फाइव स्टार होटल में ही काउंट होता है और ये ट्रेडिशनली रिच कॉटेजेस हैं। यहाँ पर पूरा Rajasthani ट्रेडिशनली आपको रिच नज़र आएगा। यहाँ का जो इंटीरियर है आप देख सकते हैं, मैं सोचा आपको जूम करके दिखाती हूँ कि कैसा रूम है। यहाँ का इंटीरियर पूरा जो ओल्ड culture जो Rajasthani है उस उस तरह से इसको, इसका जो इंटीरियर है बनाया गया है। चाहे आप यहाँ के लैम्प्स देख लें, चाहे पेंटिंग्स देख लें, चाहे बहुत सुंदर है। और हम इतने खुश थे, हम सोचा थोड़ा डांस कर लेते हैं। और ऊपर का जो रूफ टॉप, अभी तो मैं आपको लैम्प और ये डिज़ाइन दिखा रही हूँ, ऊपर जो रूफ टॉप था वो भी, हाँ ये देखिए, ये जो रूफ टॉप पे जो पेंटिंग थी, फैन लगे थे, जो लगे हुए थे झूमर साइड में, बिल्कुल पूरा Rajasthani एक फील दे रहे थे, मतलब एक अलग सा ही फील हो रहा था। हम और भी लग्जरी होटल्स में रुकते हैं, वहाँ वहाँ पर एक अलग फील होती है और यहाँ पर एक अलग ही फील आ रही थी जिस तरह से ये बनाया गया था, इसका इंटीरियर था। और जो एक खुशबू थी, एक सौ, सौंधी मिट्टी की खुशबू होती ना Rajasthani, वैसा था। और हाइजीन मेंटेन था, बहुत क्लीन था, सर्विस बहुत अच्छी थी और छोटी-छोटी चीज़ें बहुत देखने लायक थी। तो हम बहुत खुश हुए, हमने कहा वर्थ है यहाँ पर रुकना और सही में बहुत सुंदर था यहाँ पे। आप, मैंने सोचा दिखा दूँ यहाँ का कारपेट, यहाँ की छोटी-छोटी चीज़ें, जो सोफे थे बहुत पुराने ओल्ड, जिस तरह से चीज़ें यूज़ होती थी पहले, culture जो राजा महाराजा यूज़ करते थे जिस तरह की चीज़ें, उस तरह की छोटी-छोटी चीज़ों को यहाँ पर रखा गया था। तो यहाँ ओल्ड फैशन के साथ साथ कुछ मॉडर्न फैशन भी था, जैसे आप देख सकते हैं कि अलमीरा स्टोरेज के लिए है, यहाँ पर लॉकर दिया गया था, प्रेस थी, वेट वेटिंग मशीन भी आप देख सकते हैं यहाँ पर थी।
और काफ़ी बड़ी अलमीरा थी ये और रूम वॉशरूम बहुत बड़ा था और साथ ही यहाँ का फर्नीचर जो है थोड़ा यूनिक लगा मुझे, थोड़ा अलग लगा। और ये जैसे आप देख सकते हैं ये फ्रिज है छोटा सा और यहाँ पे काफ़ी सारी ड्रिंक्स थी और साथ ही यहाँ पर साइड में कैटल था, चाय वाय बनाने के लिए कप्स रखे गए थे, मग्स रखे गए थे, रिफ्रेशमेंट मेन्यू था टेबल पे, आप देख सकते हैं सब कुछ लिखा हुआ था। साथ ही रिफ्रेशमेंट मेन्यू के लिए यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स वगैरह, नमकीन वगैरह, स्नैक्स वगैरह रखे हुए थे साइड में, वाटर बॉटल्स रखी हुई थी और साथ ही ये स्टडी टेबल कुछ इस तरह से था, आप देख सकते हैं काफ़ी ओल्ड फैशन और काफ़ी डिफरेंट यूनिक था। तो यहाँ पर जैसे लैंप रखा गया है, तो बस काफ़ी बड़ा रूम था और सर्कल वे में था, मतलब जो होते थे पहले गाँव वगैरह में उस तरह का रूम था सर्कल में और काफ़ी बड़ा था एकदम थोड़ा डिफरेंट। और हम जनवरी में आए, फिफ्थ जनवरी को यहाँ आए थे जब बहुत ठंड होती तो इस वजह से हीटिंग वगैरह का पूरा इंतज़ाम था, हीटर्स रखे हुए थे। और ये वॉशरूम है, मैंने सोचा चलो वॉशरूम भी दिखाई देते हैं आपको। यहाँ पर भी पूरी फैसिलिटीज़ थी, हेयर ड्रायर था, काफ़ी सारे शैम्पूज़ थे, काफ़ी अच्छे ब्रांडेड शैम्पू, सोप्स वगैरह थे यहाँ पर। वॉशरूम में फ़ोन भी था और काफ़ी बड़ा था। और ये देखिए अंदर रूम तो सही था, लेकिन जो बाहर का जो इन्वायरमेंट था उसकी वजह से जो यहाँ के चार्जेस थे वो हाई थे, बिकॉज़ बाहर इतना लाइवली और बाहर इतना अच्छा था, जैसे जगह जगह इस तरीके के चीज़ें लगी हुई थी खेलने के लिए, चारपाई पड़ी हुई थी बाहर। देखिए शाम के वक्त ही हम बाहर निकले तो यहाँ पर देखिए नाच गाना हो रहा था, काफ़ी सारे culture यहाँ एक जगह देखने को मिल रहे थे, काफ़ी सारे झूले थे, जैसे लोग बाहर से यहाँ पर घूमने के लिए आते हैं शाम के टाइम में। यहाँ पर हम रुकी गए थे और रुक कर हमने ये सारा देखा, बहुत मज़ा आया। यहाँ पर काफ़ी सारे राइड्स थे, जैसे आप देख सकते हैं ऊँट राइड, कार्ट राइड और काफ़ी हॉर्स राइड, एलिफेंट राइड, काफ़ी सारे राइड्स थे। हमने सारे राइड्स का एंजॉय किया। ये देखिए आप नवी और संजीव आराम से ऊँट राइड और का मज़ा ले रहे हैं और बहुत मज़ा आता है यहाँ पर, आ, मतलब एक अलग तरह का ही मज़ा आता है। तो हमने हम यहाँ रुके और हमने और food food तो बहुत टेस्टी। अगले blog अगले वीडियो में मैं आपको पूरा जो भी food यहाँ पर होता है कैसा होता है, बहुत टेस्टी होता है food यहाँ, तो वो food मैं आपको दिखाऊंगी। फ़िलहाल आप यहाँ पर अभी हम यहाँ घूम रहे हैं, यहाँ जगह जगह चाय के स्टॉल्स और भी कई सारे स्टॉल्स लगे हुए हैं और चाय मेरी फेवरेट है तो इसलिए मुझे चाय का याद है। और यहाँ पे चाट पकौड़े और दही, I don't know, बहुत सारे जो स्टॉल्स थे लाइन से लगे हुए थे। आप यहाँ एंजॉय लीजिए राइड्स का, घूमिए फिरिए और साथ में चाय और स्नैक्स वगैरह बीच में लेते जाइए। और हमने यहाँ पर कुल्हड़ चाय ली, दूध वगैरह भी मिल रहा था, काफ़ी कुछ था। मुझे मैंने इतना सब कुछ नहीं लिया था इसलिए मुझे याद भी नहीं है। फर्स्ट मैंने चाय ली थी और बच्चे यहाँ पर एकदम ढोल वोल बजते ही जा रहे थे, बच्चे अपना डांस भी कर रहे थे साथ में। और जगह जगह छोटे छोटे स्टॉल्स थे गेम्स के, चीज़ों के, राइड्स के। तो ज़्यादा कुछ टिकट्स नहीं थी यहाँ पर, कुछ बीस रुपये, कहीं चालीस रुपये, कहीं पचास रुपये का राइड, इस तरीके की फ़ीस थी। और ये हॉर्स राइड नवी को करना था नवी को हॉर्स राइड तो बच्चों को भी बहुत मज़ा आता है। एक तरीके से ये फैमिली के लिए बहुत सही जगह है। सो, नवी ने यहाँ पर हॉर्स राइड भी किया। मतलब नवी ने तो सारे राइड्स किया एलिफेंट हॉर्स कार्ट राइड सब उसने मज़े लिए इस चीज़ के। और देखिए एकदम अकेले आराम से कि मुझे मत पकड़ो मुझे अकेले हॉर्स राइड करनी है। वो मना कर रही है अपने डैडी से कि मुझे मत छुओ मैं अपना अकेले हॉर्स राइड करूँगी। तो नवी ने और अब देखिए शाम जैसे जैसे धीरे धीरे हो रही है और मज़े आते जा रहे हैं। आप देखिए हर जगह लैम्प्स लगे हुए हैं। आप देखिए हर जगह पेड़ में लाइट्स ही लाइट्स और रात में तो बहुत सुंदर यहाँ पर एकदम जगमगा जाता है। तो मतलब जो नज़रिए, जो देखने लायक चीज़ें होती हैं रात में काफ़ी सुंदर एकदम से हो जाता है। लेकिन कभी भी आप अगर बाहर से यहाँ घूमने आते हैं, अगर रुकते नहीं है तो चार बजे के बाद आ जाइए, क्योंकि यहाँ पर चार बजे, क्योंकि इतना कुछ है यहाँ पर, क्योंकि पाँच छः घंटे तो लग ही जाते हैं घूमते घूमते, क्योंकि इतना बड़ा है ये। और खा मतलब खाना का भी और वैसे भी इतने सारे राइड, इतने सारे गेम्स की आप कितना भी करिए, बहुत बड़ा है ये, बहुत आपके पास समय कम ही पड़ेगा, तो इसलिए थोड़ा जल्दी आइए ताकि आप पूरा एक्सप्लोर कर सके कर सकें। शॉपिंग के लिए भी चीज़ें हैं यहाँ पर, घूमने के लिए भी हैं, हिस्टोरिकल चीज़ें भी हैं। और ये हम यहाँ पर आ गए रिवर के साइड, यहाँ पर रिवर भी है, यहाँ पर भी आप बोट कर सकते हैं, बोट में जा सकते हैं, तो बहुत सुंदर है यहाँ पर। तो हमने सोचा चलिए बोट पे भी चलते हैं। और ये देखिए यहाँ पर कई कई तरह की चीज़ें, कल्चरली डांस वगैरह होते हैं, तो वो भी हो रहा था। तो हमने यहाँ पर बोट राइड है, आप देख सकते हैं कि हम यहाँ पर बैठे, तो ये भी किसी इटली में जैसे हम करते हैं ना, तो वहाँ से कम नहीं था। सीरियसली बहुत मज़ा आया यहाँ पर भी। हम यहाँ पर बैठे और उन्होंने पूरा हमें सैर कराया यहाँ का, और जगह जगह लाइट देखिए कितना सुंदर मतलब नज़ारा था, मतलब सच में आप देख के ही आपको लग रहा होगा कि बहुत सुंदर है। और हमें हमने हमें बहुत मज़े आ रहे थे यहाँ पर, और नवी भी बहुत खुश थी, और जो खुशी है वो हमारे चेहरे पे ही दिख रही होगी। तो यहाँ पर रुकना तो वर्थ है, और अगर आप रुक नहीं सकते हैं तो यहाँ पर एक बार अगर आप Jaipur आते हैं तो यहाँ पर जनरली लोग आते ही आते हैं, तो मैं भी यही एडवाइस करूँगी अगर Jaipur आते हैं तो यहाँ ज़रूर आइए, क्योंकि आपको पूरे Jaipur घूमने की फिर ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ एक जगह आप पूरे Rajasthan, पूरा culture, पूरे गेम्स, पूरी चीज़ें, पूरे राइड्स और इवन हर चीज़, पूरी जो सुंदरता होती है ना, वो पूरा उस चीज़ का लुत्फ यहाँ पर उठा सकते हैं। इवन जैसे हम लोग इटली में जिस तरीके से होता है ना, आपने देखा होगा, सेम उस तरीके से भी यहाँ पर ऐसा फील आ रही थी लाइक कि हम जैसे किसी बहुत बड़ी जगह पे। तो हमारे इंडिया में भी काफ़ी सुंदर सुंदर चीज़ें हैं। इवन इंडिया में हमें ज़्यादा मज़ा आता है ट्रैवल करते पे, और जब हम घूमते हैं तो एक अलग ही तरह का अनुभव होता है। देखिए कितना सुंदर दृश्य है ये, कितना ब्यूटीफुल है। और यहाँ से जो चारों तरफ का जो नज़ारा दिख रहा था जगमगाता हुआ, वो एक अलग ही तरह का experience हो रहा था। तो आप जब भी आए तो बोट राइड भी ज़रूर करिएगा, क्योंकि बहुत ही शानदार है ये। और साथ ही जो आवाज़ें, नाच गाना, ढोल जिस तरह से हो रहा था Rajasthani, बहुत ही देखने लायक था सही में। तो हम जगह जगह, क्योंकि हम सारा तो experience नहीं ले रहे थे, लेकिन जगह जगह, क्योंकि इतना तो हम ले भी नहीं सकते हैं एक दिन में, तो हम जगह जगह जाके जो देख रहे थे, जैसे ये देखिए, ये साथ साथ डांस के साथ साथ बड़ा ही डिफ़िकल्ट तरीके से कर रहे थे। तो मतलब देखिए किस तरीके से कितना सारा सर के ऊपर रखा हुआ है इन्होंने और फिर साथ ही पैर पे कुछ नुकीला लगा हुआ है, उस पर डांस कर रहे हैं। बहुत ही मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ, बहुत ही डिफ़िकल्ट था ये देखना। और जिस तरीके से लोग कर रहे थे मतलब एक अलग ही तरह से कि कितना, कितनी डिफ़िकल्टी से ये डांस कर रही थी। आप खुद ही देखिए, मैं साइड में एक्सप्लेन भी नहीं कर पा रही हूँ। थोड़ी देर में चुप हो जाती हूँ। ठंड का समय था जगह जगह आग जल रही थी। हम लोग चारपाई पे बैठ के उसका आनंद उठा रहे थे और साथ ही हम पॉपकॉर्न भी खा रहे थे। तो जैसे मैंने बोला, बहुत सारे स्टॉल्स थे, बहुत छोटी छोटी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें मिल रही थी और एंड बहुत कुछ है, बहुत मज़े किए हमने और भी चीज़ें हैं food भी इंजॉय किया, बहुत डिफरेंट टाइप food था, Rajasthani तो था ही साथ में, बहुत कुछ था, वो मैं आपको अगले वीडियो में दिखाऊँगी। And thank you for watching and I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस बार शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन भी दबा दीजिए बिकॉज़ जो मेरा अगला वीडियो आएगा तो आपको शो हो जाएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।